करिए क्या चल रहा है का स्टिंग और क्या चल रहा है। यतिन बगल में बैठे हुए हैं। अब बोले अपोलो हॉस्पिटल सुनने में सब ठीक लग रहा था। बोले पी फंड आ रहा है, एडवेंट वो माल खरीदेगा, फिर एक प्रमोटर की एंटिटी मर्ज करेंगे, उसके बाद वारे न्यारे हो जाएंगे। पर वो स्टॉक तो एकदम लद गया था। अब तो फिर भी चार पांच परसेंट नीचे है, नहीं तो एक समय तो बहुत प्रेशर आ गया था। बाजार को क्या पसंद नहीं आ रहा?
आ, बिल्कुल आशीष, देखिए बाजार को क्या पसंद नहीं आ रहा है उस पर फोकस करने से पहले ये हाँ। जो आपने बताया कि एडवेंट प्राइवेट इक्विटी और प्रमोटर एंटिटीज मिला के एक जो अपोलो हेल्थ केयर कंपनी है इसके साथ एक मर्जर करने वाले हैं। तो ये थ्री वे डील है जहां एडवेंट जो प्राइवेट इक्विटी आ रहा है वो फ्रेश इक्विटी ला रहा है, पैसे ला रहा है। और ये जो 2400-2500 करोड़ की डील है इसमें आपको दिखाई पड़ेगा कि net net Apollo health care company की मर्ज्ड एंटिटी में हिस्सेदारी लगभग लगभग साठ परसेंट के आसपास रहेगी। ऑब्वियसली मर्जर रेशियो फिक्स नहीं हुआ है क्योंकि बहुत सारे माइलस्टोन्स और बहुत सारे ड्यू डिलिजेंस के बाद इसको फिक्स किया जाएगा, लेकिन हाँ broadly Apollo health care company जो फार्मेसी बिजनेस चलाती है उसके पास छः साठ परसेंट हिस्सा बच जाएगा डील के बाद, और अपोलो हॉस्पिटल्स का इसके अंदर पचानवे परसेंट हिस्सा है, पाँच परसेंट एम्प्लॉयज़ है और पचानवे परसेंट अपोलो हॉस्पिटल्स के पास है। क्यों शेयर गिरा? आ, सबसे पहली बात क्योंकि वैल्यूएशंस बाजार को पसंद नहीं आए। वैल्यूएशंस बाजार के जो प्रोजेक्टेड थे वो लगभग लगभग एक्सपेक्टेशंस बाजार का ये था कि पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास इस आ, पूरी की पूरी इकाई का वैल्यूएशन हो, लेकिन उससे कई लोअर आपको दिखाई पड़ रहा है वैल्यूएशन ऑन एन एवरेज आता हुआ। इनफैक्ट अगर हम जेफरीज की बात करें तो इनकी एक बाय कॉल है साढ़े सात के साढ़े सात हज़ार के टारगेट के साथ, लेकिन इनके एस ओ टी पी में ये हेल्थ केयर कंपनी को लगभग सत्रह हज़ार करोड़ का वैल्यूएशन दिया गया था, जबकि ट्रांजैक्शन हो रहा है चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए के आसपास। सी एल एस ए का भी एक खरीदारी का टारगेट है, लेकिन उनकी जो एस ओ टी पी वैल्यूएशन है उसके मुकाबले लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ रुपए कम वैल्यूएशन पे ये ट्रांजैक्शन होता हुआ नज़र पड़ रहा है। और नोमुरा को भी यही लग रहा है कि कहीं ना कहीं तेईस चौबीस परसेंट से आ, कम वैल्यूएशन पे ये ट्रांजैक्शन हो रहा है। मैनेजमेंट को लगता है कि नहीं, एडवेंट का पैसा मिल रहा है, लगभग आठ सौ करोड़ रुपए आ, ये डील के बाद बचेंगे केपेक्स करने के लिए, एक्सपेंशन करने के लिए, नंबर वन। नंबर टू, इनका जो पहले का गाइडेंस था आ, वो लगभग सात आठ परसेंट मार्जिन का था, जो अब इन्होंने बढ़ा के दस से ग्यारह परसेंट कर दिया, क्योंकि स्केल मिलेगी, एक बड़ा मोमेंटम मिलेगा उस मार्जिन की वजह से। तो उनको लगता है ये वैल्यूएशंस जस्टिफाइड हैं, कहीं ना कहीं ये कोई कंसर्न की बात नहीं है। लेकिन हाँ, एक बात बिल्कुल थी, मार्केट एक ट्रांजैक्शन एक्सपेक्ट कर रहा था और जो मैनेजमेंट बहुत टाइम से बता भी रहा था, लेकिन ट्रांजैक्शन जो हुआ है वो बीस से पच्चीस परसेंट मार्केट के वैल्यूएशन के जो अनुमान से कम हुआ है, जिसके कारण स्टॉक में आप आज पाँच से सात परसेंट का इंट्राडे डाउनटिक देख रहे हैं। इनफैक्ट एक पॉइंट पे तो स्टॉक लगभग नौ साढ़े नौ परसेंट नीचे चला गया था।
हाँ, ये रीजन है। ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें था ये कंपनियां एम्प्लॉइज को बहुत स्टेक देती हैं। ये पालविया साहब, आपके ऐसा होता है क्या?
जी आशीष जी।
<laughs> कुछ नहीं, अपोलो हॉस्पिटल्स भाई ये रीजन है, वो जो एडवेंट को स्टेक बेचा, जो बाजार पेंसिल इन कर रहा था मूल्यांकन, उससे 15 से 20% डिस्काउंट पे ये ट्रेड होता हुआ, ये सौदा होता हुआ, ये रीजन है। अपोलो हॉस्पिटल एक समय तो बहुत ठंडा था, फिर उसके बाद लोअर लेवल से जरूर कुछ रिकवरी के ट्रेड्स प्ले आउट होते हुए। आ, नीलेश, अपोलो हॉस्पिटल्स देख के बताइए, लोअर लेवल से जो रिकवरी आ रही है, फंडामेंटली तो ब्रोकरेज अभी भी बुलिश है, 12 मंथ के टाइम होराइजन के टारगेट्स काफी ऊपर के, लेकिन टेक्निकली कैसा पॉइज्ड?
देखिए आशीष जी, आज एक स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिस्टर्ब यहाँ पे जरूर हुआ है। अच्छी बात लेकिन ये है कि इस पर्टिकुलर काउंटर ने अपने 200 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को काफी अच्छे से रिस्पेक्ट दिया है और ठीक उन्हीं लेवलों से हमें एक शार्प रिकवरी भी देखने को मिली है। अगर हम पिछले एक डेढ़ साल का स्ट्रक्चर देखें तो काउंटर ने लगातार अपने 200 डे मूविंग एवरेज को रिस्पेक्ट दिया है और देख के ऐसा लग रहा है कि ये पुल बैक जो है थोड़ा एक्सटेंड हो सकता है। 6050 और बासठ सौ, सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड तक की ओर ये काउंटर जाता हुआ नजर आ सकता है। बट मेजर ट्रेंड थोड़ा सा साइडवेज है तो कोई बड़ी अपसाइड की गुंजाइश नजर नहीं आती है, बट यस इन लेवलों पर एक कॉन्ट्रा बेट ली जा सकती है।
ओके, कॉन्ट्रा बेट का मौका यहाँ पर शायद अपोलो हॉस्पिटल्स में, लेकिन फंडामेंटल पर्सपेक्टिव से बाजार काफी निराश है उस डील को लेकर। अच्छा, इस